अधिर्वदेश में आगमी समय में होने वाले नगरीय निकाय चुनाओ को लेकर भाजपा और कॉंग्रेस के साथ ही तीतरे मोर्चे के रूप में उभरती आम आदमी पार्टी ने भी चुनाओ को लेकर कमर गसली है इंदोर के जिला पार्टी कारिया ले पर प्रदेश अज्यक्षे व परिवेक्षक बुध्वार को पहुंचे और चुनाओ समबद दिन्त जानकारिया थी द्रसलामादमी पार्टी जिलाएकाई द्वारा बुध्वार को गंगा की बगीची में आयोजित अक्षेत्री जिला इस्तरी कारेकरता सम्मेलन आयोजित किया गया जहां मुख्य अतिथी के तौर पर पार्टी के प्रदेश अज्यक्षे पंकष सिंग ने कारेकरताओं से चर्चा की जहां मीडिया से चर्चा करते हुए प्रदेश अज्यक्ष पंकच सिंग ने भाजपा और कॉंग्रेस दोनों ही दलों की नेताओं पर निशाना साथा पंकच सिंग ने कहा कि सीम शिवराज सिंग चोहां जहां 15 सालों से घोशना करते आ रहे हैं और प्रदेश के हर वर्ग के नागरिक से जुटे रिष्टे बना रहे हैं तो वहीं 2018 में आई कॉंग्रेस सरकार भी जनता के वादों पर खरी नहीं हुतरी और भारती जनता पार्टी की जब सरकार आती वहीं कॉंग्रेस इने तो वहां पहुँच जाते हैं जब कॉंग्रेस की सरकार आई कुछ इधर आ गए तो ये दोनों एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं तो प्रदेश के अंदर आम आदमी पार्टी जनता के समक्ष पूरा विकल्प देने जा रहे हैं ये नगर निकाय के चुनाओ एक तरीके से कहें क्वाटर फाइनल है सेमी फाइनल 23 में होगा और 24 में फाइनल भी होगा तो आम आदमी पार्टी पूरा विकल्प देने जा रहे हैं इमानदार विकल्प और फिर हमारी जो लगातार कोशिस है यहां प्यूस जोसी जी मवजूद है पुरी टीम इंदौर की मवजूद है लगातार संघर्ष करते रहते हैं जनता का जो प्रत्यासों के चेन करेंगे हमारा सबसे पहला जो रहेगा उस पे ट्रिपल सी रहेगा क्रिमिनल केरेक्टर और क्रप्शन इस पे हम कंप्रोमाइज नहीं करेंगे ऐसे किसी भी आजबी को हम टिकट नहीं देंगे जो इन तीनों फॉर्मूला को फुल फिलना करता हो तो इसके अलावा जो भी लोग हैं पार्टी में इतने साल से रहे हैं यह प्रोसेस हमारा चलेगा यह ट्रिपल सी का फॉर्मूला लेकिन हम यह हमारा फॉस्ट प्राइट का चैन करेंगे यह पर्थम चीज हमारी रहेगी दूसरी चीज यह रही कि यहां पर दोजार ठारा में कॉंग्रेस की सरकार बनाए दी लोगों ने मद्यपरदेश की जनता ने बनाए दी लेकिन वह सरकार बारा महिने भी नहीं चली और सरकार बदल गई अब पैसे से बदल कॉंग्रेस नहीं है कुँं खरी गए ना विकेर शारणे विक्तो गए बएत कि हम कॉंग्रेस को क्यों वोड दें अगर उसने जाना बीजेशों कि भी दिख को भोड देशंट rolls कॉंग्रेस बिकल्प नहीं है बिकल्प आम आदमी पार्टी है और आम आदमी पार्टी मुझबूती से बीज़ेपी का मुकाबला करेगी कॉंग्रेस में अब दम नहीं है सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो आएं हमारे साथ स्वागत है उन सब लोगों का जो अच्छे लोग हैं भाजपा के हों चाहिए कॉंग्रेस के हों सुरेश कठेज देखिए जब जब चुनाओ आते हैं तब तब सिवराज जी सक्री होते हैं आगामी नगर निकाय के चुनाओ हैं पंदब सिवराज सिंग चौहान को तो हम पिछले सोला साल से देख रहे हैं एक साल बीच में उनका गैप रहा बाकी तो सोला साल के उनकी सरकार रही है वो घोषणा पर घोषणा करते हैं एक घोषणा अमल नहीं होती अभी नगर निकाय के नगर निगम के आपके चुन हो आ रहा हम बड़े सक्त हैं हम बहुत अच्छे वो हैं तो उसके लिए करते हैं बाकी सिवराज सिंग चौहान के विषय में यह हैं वो काम तो नहीं करते उनके अधिकारी भी जानते हैं घोषणा हुई है उसके किनारे रख देते हैं अपने तरीके से लूट तंतर चल रह यहां की खनीज विवस्था लूट रही है यहां के रासन से लेकर जो बुनियादी सुविधाएं हैं बिजली है पानी है उस पे लूट मची है कहीं न कहीं इनके लोग दंदों पे इंवाल्व हैं दारू से लेकर तमाम तरह के इनके लोग इंवाल्व हैं धंदों पे बाल बन जाते हैं Crime Record Bureau National Crime Record Bureau बताता है कि मद्धे प्रदेश महिला अत्याचार के मामले में देश में नमबर एक पहुंच रहा है और ये किसान पुत्र बन जाते हैं जब किसानों के बीच में जाते हैं किसानी बहुल लिलाका है पांच किसान रोज आत्महत्या कर रहे हैं मद्धे प असनकाल में बीस हजार से जादा किसान आत्महत्या कर चुके हैं और ये किसान पुत्र बन जाते हैं तो इनके बिसे में आम आदमी पार्टियों में एक लाइन जरूर कहना चाहूंगा कि प्रदेश के अंदर ऐसा कोई सगा नहीं जिसको सिबराज सिंग चौहान ने ठगान झाल